Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ ब्रेड का एक ऐसा नाश्ता जिसे कि आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं और Breakfast में भी दे सकते हैं। ये उन्हें बहुत ही पसंद आएगी। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले एक छोटे साइज़ के गाजर को ग्रेट कर लिया है, एक मीडियम साइज़ के प्याज को काट लिया है, दो हरी मिर्च काट लिया हैं और कुछ धनिया की पत्तियाँ काट लिए हैं। अब हम एक बोल लेंगे और इसमें हाफ़ कप सूजी डालेंगे। अब हम इसमें हाफ़ कप दही डालेंगे। इसके बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें ग्रेट किए हुए गाजर को डाल देंगे, प्याज को डालेंगे, कटी हुई हरी मिर्च को डालेंगे और कटे हुए धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम मिक्स करके इसका एक बैटर बना लेंगे। तो हम इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा बैटर रेडी हो चुका है। अब हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। अब हम एक तवा लेंगे और इसमें हम बटर लगा लेंगे। अब हम इसमें ब्रेड को रखेंगे। अब हम ब्रेड को पलट लेते हैं। अब हम ब्रेड के ऊपर बटर लगा लेंगे। यहाँ पर मैंने दोनों ब्रेड में बटर लगा लिया है। अब हम इसे फिर से पलट देंगे। तो दोनों ब्रेड को पलटने के बाद तैयार किया हुआ सूजी का बैटर डालेंगे। तो सूजी के बैटर को हमें बिल्कुल ही अच्छे तरीके से ब्रेड के चारों तरफ लगा लेना है। इस तरीके से मैंने दोनों ब्रेड पे लगा लिया है। अब हम तवे पर फिर से बटर लगा लेंगे और सूजी वाले साइड को हम नीचे करके सेक लेंगे। अब हम फिर से ब्रेड को पलट लेंगे। तो ये देखिए सूजी वाला साइड बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं। हमारा ब्रेड का नाश्ता बिल्कुल तैयार है। इसे हम सर्व करेंगे। तो सबसे पहले हम ब्रेड पे मेयोनीज़ लगा लेंगे अच्छे तरीके से। अब हम इसमें टोमेटो सॉस लगा लेंगे। आप चाहे तो इसमें रेड चिल्ली सॉस भी डाल सकते हैं। तो इसे भी हम अच्छे तरीके से स्प्रेड कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर एक ब्रेड को रखेंगे और इसे बीच से काट लेंगे। तो ये हमारा ब्रेड का नाश्ता बिल्कुल बन के तैयार है। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं और इसे आप Breakfast में भी खा सकते हैं। यह खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है और बच्चों को भी यह बहुत ही पसंद आएगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मुझे Instagram में भी ज़रूर फॉलो कीजिए। आप सब मुझे कमेंट में ये बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching.